जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अक्टूबर माह के सिंह राशि फल के बारे में। सिंह राशि के लोगों के लिए इस अक्टूबर के महीने में क्या खास होने वाला है, इस महीने में कौन से वो योग होंगे जो आपके लिए आपके जीवन में धन आगमन का संकेत देंगे, कौन से वो दिन होंगे जिन दिनों में आपको सावधानी रखने की आवश्यकता होगी, कौन सा ग्रह राशि परिवर्तित करेगा और आपके जीवन में किस तरह के प्रभाव देगा। ये महीना बेहद खास होने वाला है। इस महीने में बहुत से ऐसे योग बनने वाले हैं, बहुत ऐसे पर्व आने वाले हैं जो बहुत महत्वपूर्ण हैं। तो जानेंगे सब कुछ इस वीडियो में हम। आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। तो चलिए सबसे पहले हम जान लेते हैं इस महीने में कौन से ग्रह राशि परिवर्तित करेंगे। तो देखिए, सूर्य जो आपकी राशि के स्वामी हैं वो 17 अक्टूबर को कन्या राशि से निकलकर तुला राशि में आ जाएंगे। मंगल जो वक्री चल रहे हैं वो मेष राशि में थे और वहां से वक्री स्थिति में चलते हुए 4 अक्टूबर को मीन राशि में प्रवेश कर जाएंगे। गुरु धनु राशि में मार्गी हो चुके हैं। शुक्र 23 अक्टूबर को राशि बदलेंगे और आपकी राशि में अभी विराजमान है, यहाँ से निकलकर वो आ, आप कन्या राशि में विराजमान है, कन्या राशि से निकलकर वो आ, कन्या राशि में आ जाएंगे, सिंह राशि से निकलकर। शनि जो है मकर राशि में मार्गी हो चुके हैं, राहु वृषभ में चल रहे हैं और केतु वृश्चिक राशि में विराजमान है। तो ये तो ग्रहों की स्थिति है। इसके अलावा इस महीने में 5 गजकेसरी योग भी बन रहे हैं। गजकेसरी योग देखिए बहुत उत्तम माना जाता है। एक महीने में 4 या 5 गजकेसरी योग बनते हैं। ये जो गजकेसरी योग के दिन होते हैं ये आपके धन को बढ़ाने वाले होते हैं, क्योंकि गजकेसरी योग का मतलब ही होता है गुरु चंद्र की युति। गुरु माने धन और चंद्र माने प्रवाह होना, यानी धन का प्रवाह होना, धन के आवक को बढ़ाना। इसलिए ये जो योग हैं ये इतने अच्छे माने जाते हैं। तो ये 5 बार बनेगा, 2 अक्टूबर को, 10 अक्टूबर को, 16 अक्टूबर को, 22 अक्टूबर को और 30 अक्टूबर को। ये जो योग बनेंगे इनमें से ये जो योग हैं ये आपके लिए बहुत लाभदायक साबित होंगे। और देखिए इस महीने के जो 5 गजकेसरी योग हैं ये पांचों के पांचों आपके लिए बहुत लाभदायक हैं। इन दिनों में अगर आप प्रयास करते हैं किसी भी अपने कार्यक्षेत्र से जुड़े अपना उधार पैसा मांगने में, किसी को आपने उधार दिया हुआ है तब भी, या आप अपने कार्यक्षेत्र में जो कोशिश करते हैं डील फाइनल इस दिन होती है, तो वो उन कोशिशों से बहुत अच्छे लाभ इन दिनों में आपको देखने को मिलते हैं। इसके अलावा ये महीना किस वजह से खास है, तो देखिए इस महीने में शारदीय नवरात्रि आने वाले हैं। 17 अक्टूबर से शारदीय नवरात्रि प्रारंभ होंगे और ये नवरात्रि 24 तक चलेंगे, 25 को दशहरा होगा। नवदुर्गा के 9 रूपों की आराधना इन नौ दिनों में की जाती है और बहुत ही उत्तम ये दिन माने जाते हैं। माँ दुर्गा कहते हैं नवरात्रि में पृथ्वी पर वास करती है। उनकी जो एक ऊर्जा है, सकारात्मकता है, वो पूरे नौ दिनों तक पृथ्वी पर फैली होती है। इसीलिए इन दिनों में पूजा पाठ करना, उपाय करना इतने महत्वपूर्ण माने जाते हैं। इन दिनों का लाभ आप उठाएंगे। तो अब हम विस्तार से जानते हैं कि ये जो समय है ये आपके लिए किस तरह के परिवर्तन लेकर आया है, ग्रहों का प्रभाव आपके जीवन में किस तरह से देखने को मिलेगा। सिंह राशि की ये बात कर रहे हैं तो देखिए, सिंह राशि के लोगों के लिए इस महीने में काम तो ज़्यादा रहेगा, काम का प्रेशर ज़्यादा रहेगा, लेकिन ये काम आपको बहुत कुछ देने वाला है। आपको नई नई जिम्मेदारियां इस महीने में मिलने वाली हैं और इन जिम्मेदारियों को निभाने की वजह से आप काफ़ी फेमस हो सकते हैं। थोड़ी थकान ज़रूर महसूस होगी, लेकिन देखिए जब आप किसी काम को करते हैं और अच्छे से आप किसी काम को करते हैं तो उसमें आपको अच्छे फल देखने को मिलते हैं। इस दौरान आप अपने काम से आपको बड़ी शांति का अनुभव होगा, अपने काम से बड़े खुश होंगे आप। सूर्य जो कि आपके लिए इस दौरान काफ़ी अच्छे रिजल्ट देने वाले रहेंगे। इस महीने में आपकी आमदनी में वृद्धि कराएंगे। करियर के क्षेत्र में आपको अपने जीवन में बहुत अच्छे बदलाव इस दौरान देखने को मिलेंगे। इस महीने आमदनी में निश्चित रूप से वृद्धि होगी। अचानक से धन प्राप्ति के योग आपके लिए बनेंगे। शेयर बाजार में अगर आप इन्वेस्ट करते हैं, किसी बिजनेस किसी प्रॉपर्टी में आप निवेश करते हैं तो वहाँ से आपको अच्छे लाभ की उम्मीदें बनी हुई हैं। आपके कई खर्चे भी होंगे, लेकिन इस खर्चों को आप बड़ी आसानी से संभाल पाएंगे। प्रेम जीवन के बारे में जानें तो ये महीना आपके प्रेम संबंध के मामले में ठीक ठाक रहेगा, लेकिन विद्यार्थियों को बहुत अच्छा रिस्पांस इस महीने में देखने को मिलेगा। इस महीने आपकी एजुकेशन बड़े अच्छे स्तर पर रहेगी। आप काफ़ी कुछ इस दौरान आगे बढ़ने के सोचेंगे, अपने एजुकेशन के बारे में सोचेंगे, तो ये काफ़ी समय अच्छा रहेगा। ये आपके प्रेम जीवन के लिए अच्छा है। इस महीने में जीवन साथी के साथ अच्छा समय रहेगा। बीच बीच में छोटी मोटी मतभेद हो सकते हैं, बाकी ये समय अच्छा है। शादीशुदा लोगों के लिए काफ़ी अच्छा है। स्वास्थ्य भी आपके जीवन साथी का अच्छा रहेगा, लेकिन आपने अपने स्वास्थ्य का ध्यान ज़रूर रखना है। आपको स्वास्थ्य संबंधी कुछ परेशानियां इस दौरान ज़रूर देखने को मिल सकती हैं, इसलिए आपको ध्यान रखना होगा अपने स्वास्थ्य का, अपने खान पीन का। इन चीज़ों को अवॉइड बिल्कुल ना करें। इसके अलावा कौन से ग्रह और देखिए बहुत अच्छे रिजल्ट आपको देंगे। इस महीने में आपके लिए घूमने के अवसर आपको मिलेंगे और अधिकारी आपके काम से प्रसन्न भी रहेंगे। इस महीने कोई उपहार और कोई पुरस्कार आपको दिया जा सकता है, लेकिन जो कानूनी मामले में है उनको में थोड़ी सी सावधानी आपको ज़रूर रखनी होगी। अगर आप साझेदारी में बिजनेस करते हैं तो साझेदारी के बिजनेस में आपको सफलता देखने को मिलेगी। इस राशि के जो बेरोजगार लोग हैं उनको रोजगार मिलने के अवसर प्राप्त होंगे और अच्छा तालमेल आप बनाकर चलेंगे।
इस समय देखिए, पैसा आपके पास बहुत आएगा, लेकिन ऐसी स्थिति हो सकती है कि पैसा आएगा लेकिन टिके ना, खर्चे आप बढ़ा सकते हैं। तो आपको अपने खर्चों पर थोड़ा सा नियंत्रण कहीं ना कहीं रखना होगा। खर्चे पर नियंत्रण रखेंगे तभी आपके लिए अच्छा रहेगा। साथ ही किसी भी किसी भी व्यक्ति से किसी भी स्थिति में आपको वाद विवाद से पड़ने से बचना होगा। यानी अगर वाद विवाद की स्थितियां आपको दिखती हैं तो उनमें आपको पड़ने से ज़रूर बचना होगा। घर परिवार में कुछ मांगलिक कार्यक्रम होंगे और आपको अच्छे रिजल्ट उनके मिलेंगे। मांगलिक कार्यक्रम, धार्मिक प्रसंग होने की बड़ी संभावना बनी हुई है। परिवार के जो अविवाहित युवक युवतियां हैं उनके विवाह के प्रस्ताव आएंगे, विवाह की बातें पक्की हो सकती हैं। इस महीने में आपके पराक्रम में बड़ी अच्छी वृद्धि होगी, जिससे हर परिस्थिति को आप पार कर पाएंगे, अपनी योजनाओं को गति दे पाएंगे। और अपने ननिहाल पक्ष से आपको इस दौरान कुछ अच्छी खबरें सुनने को मिल सकती हैं, अपनी अच्छी बातें सुनने को मिल सकती हैं। अब हम जान लेते हैं इस महीने में कौन से दिन ऐसे हैं जिनमें आपको सावधानी रखनी होगी। तो देखिए, एक तो एक अक्टूबर का जो दिन है, इस दिन चंद्रमा की स्थिति आपको मानसिक रूप से थोड़ा परेशान कर सकती है। मानसिक चिंता हो सकती है, बेकार का तनाव हो सकता है और कोई अनजाना भय आपको सता सकता है। तो इसे थोड़े से सावधानी आप ज़रूर रखें। इसके अलावा जो 27 अक्टूबर का समय होगा, इस दिन भी आपको थोड़ी सावधानी रखनी होगी। खर्चे बढ़ सकते हैं, बेकार के खर्चे, कुछ दिखावटी खर्चे हो सकते हैं, जो अपना दिखावटीपन में आप कुछ ऐसे खर्चे कर सकते हैं जो बाद में आपको परेशान करेंगे, तो ऐसे खर्चों को आपको अवॉइड करना है। बाकी ये महीना आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। इस महीने में नवरात्रि होंगे, नवरात्रि में आप दुर्गा माँ की पूजा अर्चना करेंगे, उनका आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा और आपके जीवन में खूब तरक्की होगी। अचानक से लाभ की उम्मीदें आपके लिए इस महीने में बनती हुई नजर आ रही हैं। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।